रामायण में आखिर क्या है? रामायण हमें हर वृत्तांत में कुछ न कुछ सीख, कुछ न कुछ सबक सिखाती है। अगर सुनो तो एक छोटा सा वृत्तांत सुनाता हूँ। एक रात की बात है, माता कौशल्या जी को सोते समय अपने महल की छत पर किसी के चलने की आहट सुनाई दी। माता की नींद खुल गई, पूछा कौन है? मालूम पड़ा श्रुतिकीर्ति जी हैं। नीचे बुलाया गया। श्रुतिकीर्ति जी जो सबसे छोटी बहू है, आई चरणों में प्रणाम कर खड़ी रह गई। माता कौशल्या जी ने पूछा, श्रुति इतनी रात को अकेली छत पर क्या कर रही हो बिटिया? क्या नींद नहीं आ रही? शत्रुघ्न कहाँ है? श्रुतिकीर्ति की जी की आँखें भर आई। माँ की छाती से चिपटी गोद में सिमट गई। बोली, माँ, उन्हें तो देखे हुए तेरह वर्ष हो गए। कौशल्या जी का हृदय कांप कर झटपटा गया। तुरंत आवाज़ लगी, सेवक दौड़े आए। आधी रात को ही पालकी तैयार हुई। आज शत्रुघ्न जी की खोज होगी, माँ चली। आपको मालूम है शत्रुघ्न जी कहाँ मिले? जी हाँ, अयोध्या जी के जिस दरवाजे के बाहर भरत जी नंदीग्राम में तपस्वी होकर रहते हैं, उसी दरवाजे के भीतर एक पत्थर की शिला है। उसी शिला पर अपनी बाह का तकिया बनाकर लेटे मिले। माता कौशल्या सिराने बैठ गई, बालों में हाथ फिराया तो शत्रुघ्न जी ने आँखें खोली। माँ माँ उठे, चरणों में गिर गए। माँ, आपने क्यों कष्ट किया? मुझे बुलवा लिया होता। माँ ने कहा, शत्रुघ्न यहाँ क्यों? शत्रुघ्न जी की रुलाई फूट पड़ी। बोले, माँ, भैया राम जी पिताजी की आज्ञा से वन चले गए, भैया लक्ष्मण जी उनके पीछे चले गए, भैया भरत जी भी नंदीग्राम में है। क्या ये महल, ये रथ, ये राजसी वस्त्र विधाता ने मेरे लिए ही बनाए हैं? माता कौशल्या जी निरुत्तर रह गई। देखो क्या है ये राम कथा, ये भोग की नहीं त्याग की, बलिदान की कथा है। यहाँ त्याग की प्रतियोगिता चल रही है और सभी प्रथम है, कोई पीछे नहीं रहना चाहता है। चारों भाइयों का प्रेम और त्याग एक दूसरे के प्रति अद्भुत, अभिनव और अलौकिक है। जय श्री राम। रामायण जीवन जीने की सबसे उत्तम शिक्षा देती है। भगवान राम जी को चौदह वर्ष का वनवास हुआ तो उनकी भार्या माता सीता ने भी सहर्ष वनवास स्वीकार कर लिया, परंतु बचपन से ही बड़े भाई की सेवा में रहने वाले लक्ष्मण जी कैसे राम जी से दूर हो जाते। माता सुमित्रा जी से तो उन्होंने आगे ले ली थी वन जाने की, परंतु जब पत्नी उर्मिला के कक्ष की ओर बढ़ रहे थे तो सोच रहे थे कि माँ ने तो आगे दे दी, परंतु उर्मिला जी को कैसे समझाऊँगा, क्या कहूँगा। यही सोच विचार करके लक्ष्मण जी जैसे ही अपने कक्ष में पहुँचे तो देखा कि उर्मिला जी आरती का थाल लेके खड़ी थी और बोली, स्वामी आप मेरी चिंता छोड़ प्रभु की सेवा में वन को जाओ, मैं आपको नहीं रोकूँगी। मेरे कारण आपकी सेवा में कोई बाधा ना आए, इसलिए साथ जाने की जिद भी नहीं करूँगी। लक्ष्मण जी को कहने में संकोच हो रहा था, परंतु उनके कुछ कहने से पहले ही उर्मिला जी ने उन्हें संकोच से बाहर निकाल दिया। वास्तव में यही पत्नी का धर्म होता है। पति संकोच में पड़े उससे पहले ही पत्नी उसके मन की बात जानकर उसे संकोच से बाहर कर दे।
लक्ष्मण जी चले गए, परंतु चौदह वर्ष तक उर्मिला जी ने एक तपस्विनी की भांति कठोर तप किया। वन में भैया भाभी की सेवा में लक्ष्मण जी कभी सोए नहीं, परंतु उर्मिला जी ने भी अपने महलों के द्वार कभी बंद नहीं किए और सारी रात जाग जाकर उस दीपक की लो को बुझने नहीं दिया। मेघनाथ से युद्ध करते समय जब लक्ष्मण जी को शक्ति लग जाती है और हनुमान जी उनके लिए सजीवनी बूटी का पहाड़ लेके लौट रहे होते हैं तो बीच में अयोध्या में भरत जी उन्हें राक्षस समझकर बाण मारते हैं और हनुमान जी गिर जाते हैं। तब हनुमान जी सारा वृत्तांत सुनाते हैं कि सीता जी को रावण ले गया, लक्ष्मण जी मूर्छित है। ये सुनते ही कौशल्या जी कहती है कि राम को कहना कि लक्ष्मण के बिना अयोध्या में पैर मत रखना। राम वन में ही रहे, माता सुमित्रा कहती है कि राम से कहना कि कोई बात नहीं, अभी शत्रुघ्न है, मैं उसे भेज दूँगी। मेरे दोनों पुत्र राम सेवा के लिए ही तो जन्मे हैं। माताओं का प्रेम देखकर हनुमान जी की आँखों से अश्रुधारा बह रही थी। परंतु जब उन्होंने उर्मिला जी को देखा तो सोचने लगे कि यह क्यों एकदम शांत और प्रसन्न खड़ी है? क्या इन्हें अपने पति के प्राणों की कोई चिंता नहीं है? हनुमान जी पूछते हैं, हे देवी, आपकी प्रसन्नता का कारण क्या है? आपके पति के प्राण संकट में है। सूर्य उदित होते ही सूर्य कुल का दीपक बुझ जाएगा। उर्मिला जी का उत्तर सुनकर तीनों लोगों का कोई भी प्राणी उनकी वंदना के बिना नहीं रह पाएगा। वे बोली, मेरा दीपक संकट में नहीं है, वो बुझ ही नहीं सकता। रही सूर्योदय की बात तो आप चाहे तो कुछ दिन अयोध्या में विश्राम कर लीजिए, क्योंकि आपके वहाँ पहुँचे बिना सूर्य उदित हो ही नहीं सकता। आपने कहा कि प्रभु श्री राम मेरे पति को अपनी गोद में लेकर बैठे हैं। जो योगेश्वर राम की गोदी में लेटा हो, काल उसे छू भी नहीं सकता। यह तो वो दोनों लीला कर रहे हैं। मेरे पति जब से वन गए हैं, तब से सोए नहीं है। उन्होंने न सोने का प्रण लिया था, इसलिए वो थोड़ी देर के लिए विश्राम कर रहे हैं। और जब भगवान की गोद मिल गई तो थोड़ा विश्राम ज़्यादा हो गया। वे उठ उठ जाएँगे और शक्ति मेरे पति को लगी ही नहीं। शक्ति तो राम जी को लगी है। मेरे पति की हर श्वास में राम जी हैं, हर धड़कन में राम जी हैं, उनके रोम रोम में राम जी हैं, उनके खून की बूंद बूंद में राम है। और जब उनके शरीर और आत्मा में है ही सिर्फ़ राम तो शक्ति राम जी को लगी है। दर्द राम जी को ही हो रहा है, इसलिए हनुमान जी आप निश्चिंत होकर जाए, सूर्य उदित नहीं होगा। राम राज्य की नींव जनक जी की बेटियाँ ही थी, कभी सीता जी तो कभी उर्मिला जी। भगवान राम ने तो केवल राम राज्य का कलश स्थापित किया, परंतु वास्तव में राम राज्य इन सबके प्रेम, त्याग, समर्पण, बलिदान से ही आया। जय श्री राम, जय श्री राम। पसंद आया हो प्रेम, त्याग, समर्पण की भावना अगर मन में हो तो इसे आगे अवश्य।